रन्बिर कपूर और आलिया भट की शादी की चर्चा इन दिनों जोरो परे अब ख़बर आ रही है कि कपल की वेडिंग फेस्टिविटीज 13 या 14 अप्रेल से शुरू हो जाएगी दोनों की प्रिवेडिंग फेस्टिविटीज और ग्रेंड शादी चेंबूर इस्तित आरके हाउस में होगी बताये जा रहा है कि 3-4 दिन की सेरेमेनी के बाद रन्बिर आलिया पंजाबी रिती रिवास से 17 अप्रेल को शादी करेंगे रिपोर्ट्स के मुताबिक वेडिंग वेन्यू आरके हाउस में दोनों की शादी की तयारियां शुरू हो गई है कपल की प्रिवेडिंग फेस्टिविटीज भी पंजाबी रिती रिवास से होगी हाला की वेडिंग देट को लेकर दोनों फेमिली की तरब से अभी तक कोई ओफिशियल कन्फरमेशन नहीं मिला है दोनों परिवार शादी को सिक्रेट रखना चाते हैं बताया जा रहा है कि तेरा प्रेल को कपल की महंदी सेरेमनी है इसके बाद हल्दी संगीत समेथ सभी सेरेमनी होंगी कपूर खांदान की विरासत आर के बंगलो को इस ग्रेंड वेडिंग के लिए चुना गया है सूत्र ने कहा है कि फेमिली का मतलब the world for the कपूर है यह शायद इस पीड़ी की आखरी कपूर शादी है इसलिए वे इसे अपनी रूट्स के करीब रखना चाहते हैं इस भवे बंगले में एक विशाल लॉन है जो इस शादी में दोस्तों फेमिली और गेस्ट के लिए काफी बड़ा है रणबीर के पेरेंट्स रिशी कपूर और नीतु कपूर की शादी 20 जनवरी 1980 को आर के हाउस में ही हुई थी रणबीर कपूर और आलिया भट की इस ग्रेंट वेडिंग में दोनों की फेमिली, फ्रेंज और कई सेलिबरिटी भी शामिल होंगे इस शादी में शामिल होने वाले कुछ गेस्ट के नाम भी सामने आये है रणबीर कपूर ने अपनी शादी में सालों से उनके साथ काम कर रहे टेकनिशियन, हेर और मेकप आर्टिस्ट, स्पार्ट बॉइस और सभी असिस्टेंट्स को भी इनवाइट किया है इस शादी में साड़े 400 से जादा केस्ट सामिल होंगे इसके लिए शादी, स्क्वाइट, वेडिंग, प्लानर्स को अपॉइंट किया गया है रिपोर्ट्स के नुसार अपनी शादी के पहले रणबीर बैचलर पार्टी अपने घर पर होस्ट करने वाले हैं इस पार्टी में शामिल होने वाले गेस्ट की लिस्ट भी सामने आ गई है उनकी इस पार्टी में इंडस्ट्री से उनके बेहत करीबी दोस्त और बचपन के दोस्त शामिल होंगे रणबीर और आलिया चार साल से ज्यादा समय से रिलेशन्शिप में हैं दोनों एक दूसरे के परिवारों के साथ अच्छी बॉंडिंग भी शेयर करते हैं। रणबीर की मान नीतु कपूर और रिधिमा कपूर साहनी आलिया को काफी पसंद करती हैं। और अकसर अपनी सोशल मीडिया पोस्ट में उन्हें लेकर प्यार बरसाती नजर आती हैं। दुबासी से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकें दबाना ना भूलें।